नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, अभी कुछ समय पहले राजस्थान सरकार द्वारा एक नोट जारी किया गया था, जिसके अंतर्गत दस हजार से अधिक पदों के लिए कंप्यूटर शिक्षक की भर्ती प्रस्तावित थी, लेकिन एक शब्द था जिसने सभी को निराश किया, जो कि संविदा था। ठीक है, हाँ जी, सरकार संविदा पर दस हजार से अधिक पदों पर भर्ती करने की स्वीकृति दे चुका है, लेकिन बात यहाँ एक नियमित भर्ती की थी। ठीक है, अगर स्थायी भर्ती नहीं दे सकते तो पुराने वादे क्यों किए? हमें पहले इतने वादे किए जिसके आधार पे उन्होंने, ठीक है, इस जन सहयोग और युवाओं का सहयोग प्राप्त किया। हमने पूरा समर्थन दिया उन्हें कि आगामी समय में हमें स्थायी भर्ती मिलेगी, लेकिन उन्होंने हमें धोखा दिया। तो जिस तरह से राजस्थान में सभी पदों के लिए, सभी शिक्षकों के लिए स्थायी भर्ती होती है, तो फिर कंप्यूटर शिक्षक के लिए स्थायी भर्ती क्यों नहीं? ऐसा दोगलापन क्यों? ठीक है, जहां हमारी माननीय प्रियंका गांधी महोदया, ठीक है, यूपी और अन्य स्टेट के अंदर होने वाली संविदा भर्तियों पर हमेशा, ठीक है, हमेशा उनका विरोध करती आई है, और अपने ही राज्य जहां अपनी ही सरकार होते हुए भी यहां कोई एक ट्वीट भी नहीं, एक कोई भी सहयोग नहीं। ठीक है, इसी आंदोलन को लेकर हमारे कुछ युवा साथी, ठीक है, दिल्ली कूच कर चुके हैं और कुछ दिनों से वही आंदोलन को सक्रिय किए हुए हैं। ठीक है, आप घर बैठे हैं, स्वस्थ हैं, आप लोगों से केवल मेरी इतनी विनती है कि जो दिल्ली गए युवा साथी है उन सभी का आप लोग सहयोग करें, चाहे तन से हो, चाहे मन से हो, चाहे धन से हो, चाहे किसी भी तरह से आप लोग सहयोग कर सकते हैं, उस दिशा में सहयोग करिए। ठीक है, पिछले कुछ दिनों में एक ट्विटर वार हम लोगों ने चला रखा है, आप लोगों ने देखा होगा कि परसों आपके डेढ़ लाख से अधिक ट्वीट हुए हैं, कल भी लगभग डेढ़ लाख ट्वीट हुए हैं। तो ये जो ट्विटर अभियान है इसको और बड़ा करना है। ठीक है, अपने साथी को कहिए, एक अकाउंट, एक अकाउंट आप बनाइए, दूसरे अकाउंट से अपने साथियों से ट्वीट करवाइए, क्योंकि एक ही हमारे पास में हथियार है, ये ट्विटर आंदोलन। अगर ये भी अगर सफल नहीं होता तो फिर अंतिम हथियार के लिए आप लोग सभी तैयार रहिए। ठीक है, विपक्ष और अन्य बड़े नेता हमारे साथ में इस आंदोलन में सहयोग करने के लिए तैयार है। तो अगर आप लोगों को मौका मिले तो इस आंदोलन में जरूर साथ दीजिए। ठीक है, मैं अंत में इतना ही कहना चाहूंगा कि जब तक हमें अपनी लड़ाई क-, जब तक हमें अपनी लड़ाई का परिणाम नहीं मिल जाता तब तक हम इसी तरह से लड़ते रहेंगे। बस सहयोग आपका चाहिए, सहयोग आप करते रहिए, चाहे किसी भी तरह से सहयोग करिए। मैं नहीं कहता कि आप लोग अगर बात करें आंदोलन में दिल्ली जाइए या फिर आप लोग रोड पर आइए हमारे साथ में, लेकिन जो आंदोलन हमने सोशल मीडिया, ठीक है, जो आंदोलन हम लोगों ने ट्विटर पे शुरू किया है उस आंदोलन में हम सभी का सहयोग करिए। घर बैठकर दिन में कम से कम 10 तो ट्वीट करिए, उन्हें शेयर करिए, रीट्वीट करिए। टेलीग्राम जो चैनल्स हमारे बने हुए हैं, ठीक है, उन सभी में शेयर करिए। अंत में एक और आप लोगों से निवेदन करना चाहूंगा कि जिस तरह से हम लोगों ने कुछ समय पहले वर्चुअल धरना दिया था, सिमिलर मैनर में आप लोग, ठीक है, कंप्यूटर, कंप्यूटर्स के साथ में और कंप्यूटर्स के महत्व को समझाते हुए एक मिनट का वीडियो बनाकर अपने फेसबुक के वॉल पर पोस्ट करिए, उसे शेयर करिए, ट्विटर पे ट्वीट करिए। लोगों की नजर में हम आ चुके हैं, राष्ट्रीय आंदोलन बन चुका है ये, जहां राष्ट्रीय मीडिया भी अब हमारी बात रखने वाला है। तो हम बहुत जल्दी अपनी लड़ाई में जीतने वाले हैं। तो आप लोगों का सहयोग अपेक्षित है, ठीक है। इस अगर आपको अगर लगता है कि हम लोग इस आंदोलन में हिस्सा ले रहे हैं तो आप लोग भी हिस्सा लीजिए, क्योंकि ये आंदोलन हमारे लिए नहीं है, ये आंदोलन सभी उन युवा IT धारक डिग्री वाले व्यक्तियों के लिए है जो बहुत दिनों से सपना संजोए थे इस कंप्यूटर शिक्षा के लिए। ठीक है, घर बैठकर कुछ नहीं होने वाला। ठीक है, पूरे दिन भर आप अगर व्हाट्सएप, फेसबुक और अन्य मीडिया चला सकते हैं तो कुछ समय निकालकर इस आंदोलन का हिस्सा भी बनिए। ठीक है, प्रत्येक जिला स्तर पर आप लोग अपनी टीम बनाइए, IT team बनाइए, IT core team बनाइए और उसके माध्यम से लोगों को अवगत कराइए अपनी समस्याओं का। ठीक है, बहुत जल्दी हम इस आंदोलन, आंदोलन को एक बड़े रूप में देंगे अगर सरकार हमारी बात नहीं मानती है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि सरकार हमारी बात नहीं मानेगी, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री, ठीक है, महोदया जो हमारे बहुत ज्यादा अगर बात करें युवाओं के प्रति सोचते हैं, ठीक है, शिक्षा मंत्री जी भी हमारी बातों को, ठीक है, बहुत अच्छे से सोचेंगे और बहुत ही जल्दी राजीव गांधी जी का सपना पूरा करने वाले हैं। जी हाँ, ठीक है, IT की जब बात आती है तो राजीव गांधी की बात आती है। जब 1989 के अंदर, ठीक है, राजीव गांधी जी हमारे प्रधानमंत्री हुआ करते थे और साइबर नीति को लेकर आए थे, जिसके अंतर्गत पहली बार हम लोगों ने, ठीक है, पहली बार हम लोगों ने देखा होगा सुपर कंप्यूटर विकसित किया था। 1989 में सीडेक की स्थापना होने के बाद 1991 में भारत ने खुद का पहला सुपर कंप्यूटर बनाया था। तो ऐसे मार्गदर्शक व्यक्ति थे हमारे, ठीक है, प्रधानमंत्री महोदय। तो अब मैं फिर से कहना चाहूंगा कि जो राजस्थान, ठीक है, इस IT के अंदर एक क्रांति ला सकता है, इस देश के बड़े युवा जो, ठीक है, IT के, IT में दक्ष है, तो मानकर चलिए अगर इन्हें एक अवसर दिया जाए तो आने वाले समय में ये जो स्कूलों के अंदर जो IT की क्रांति होने वाली है उसमें जरूर सहयोग करेंगे। ठीक है, सभी लोगों से मेरा निवेदन है कि ट्विटर अभियान और अन्य सभी अभियान में बढ़ चढ़कर हिस्सा लीजिए। ठीक है, जब भी आप ट्वीट करें तो शब्दों की गरिमा को समझें। ठीक है, शब्द वही होने चाहिए जिनसे किसी को आहत नहीं हो। ठीक है, हमारा कोई आ, ऐसा शब्द नहीं होना चाहिए जिससे किसी को आहत पूछे, ठीक है। केवल हम निवेदन कर रहे हैं, ठीक है, हमारा नम्र निवेदन होना चाहिए कि हम अपनी भर्ती को एक सुचारू रूप से प्राप्त करना चाहते हैं, ठीक है। जो वादा हुआ था उस वादे को हम याद दिलाना चाहते हैं। हम किसी भी तरह के, ठीक है, किसी भी तरह के हिंसा और अन्य जो भी आपके, ठीक है, ऐसे असामाजिक चीजें होती है उनमें हिस्सा लेने वाले नहीं हैं, क्योंकि हम सभी एक शिक्षित लोग हैं और शिक्षित लोग केवल हमेशा शिक्षा के माध्यम से ही आगे बढ़कर उदाहरण देते हैं, ठीक है। सभी को धन्यवाद। अगर आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को शेयर करिए साथियों के साथ में और ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस मुहिम के साथ में जोड़िए। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।